तो आप सभी को नमस्ते, प्रणाम। मैं आपका अपना ठाकुर Prakhar Singh और रात के दस बज चुके हैं और कहानी का जो सिलसिला है बदस्तूर जारी है। कल की कहानी में शुरुआती छः मिनट तक आप लोगों को बड़ी दिक्कत हुई होगी, क्योंकि दरअसल मेरे जो वीडियो बनाने का फॉर्मेट है, एक डिवाइस जो मेन कैमरा है उससे सिर्फ वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ और एक ऐसी डिवाइस और एक ऐसा माइक मैंने उसमें खुद अपना भी कुछ दिमाग लगाया। इस हिसाब से मैंने रखा है कि आपको बैकग्राउंड की कोई आवाज़, कोई दिक्कत और जो मेरी आवाज़ है बहुत ही साफ सुनाई दे। तो वीडियो एक अलग डिवाइस में रिकॉर्ड होता है, ऑडियो एक अलग डिवाइस में। तो कल दरअसल क्या हुआ कि वीडियो तो रिकॉर्ड होता रहा, लेकिन शुरुआती छः मिनट तक जो ऑडियो डिवाइस है उसने काम ही नहीं किया। तो आपने छः मिनट तक जो आवाज़ सुनी वो मेन कैमरे का डिफ़ॉल्ट साउंड था। तो इस वजह से कुछ देर तक आप लोगों को मज़ा नहीं आया होगा कहानी सुनने का। हालांकि जो डिवाइस थी उसने फिर अपना काम कर दिया, छः मिनट बाद वो सही से रिकॉर्ड करने लगी। लेकिन अब मशीन है तो धोखा दे सकती है। अब मैं भी जब ये चीज़ जाना तो बड़ा दुखी हुआ कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। इसके लिए फिर मैंने ये जुगाड़ लगाया कि अगर रिकॉर्डिंग डिवाइस दो हो जाए, यानी एक के बदले दो, तो अगर एक आध धोखा भी देती है तो दूसरे से काम चल सकता है। तो इसके लिए मैंने फिर अब ये सोचा है कि दो दो जगहों पे ऑडियो रिकॉर्ड होगा। थोड़ा सा खर्चा बढ़ गया, लेकिन आप लोगों के लिए इतना कर सकता हूँ। आप लोगों ने बहुत पैसा कमवा दिया है तो इतना किया जा सकता है। तो आज से ऐसी कोई दिक्कत नहीं होगी और जो कल दिक्कत हुई उसके लिए आप लोगों से माफ़ी मांगता हूँ। और इसी के साथ कहानी के बारे में आता हूँ। और कहते हैं कि किसी से इश्क होना गलत नहीं है, और एक बड़ी अच्छी सी लाइन बोली गई है जो सुनने में बड़ी अच्छी लगती है कि इश्क जब होता है तो ना आदमी जात देखता है, ना मत देखता है, ना मज़हब देखता है, ना अमीरी, ना गरीबी, ना दोस्त, ना दुश्मन, कुछ नहीं देखता। हो गया तो हो गया। अब सुनने में ये लाइन बड़ी अच्छी लगती है कि जिसको जिससे इश्क होना होता है हो जाता है, लेकिन शायद ऐसे नहीं होना चाहिए। कुछ रिश्तों के कुछ मायने होते हैं, कुछ रिश्तों की कुछ लिमिटेशन होती है। हर इंसान को इश्क नहीं होना चाहिए, हर किसी से नहीं होना चाहिए। और जब आदमी इन्हीं सब लाइनों की वजह से कि जिसको जिससे होना होता हो जाता है, अपनी मर्यादा को पार करता है, तो कई बार इसका अंत इतना भयानक होता है कि फिर उस पर एक कहानी बनती है और उस कहानी को आपके सामने हम जैसे लोगों को रखना पड़ता है। तो सीधा सीधा इस कहानी का रुख करते हैं और इस कहानी की शुरुआत होती है कानपुर से। कानपुर में एक जगह लगती है कोयला नगर, और इसी कोयला नगर में एक शख्स रहा करते थे। पेशे से ये टीचर थे। बाकी जो सुनने सुनाने में आया है कि करोड़ों में इनकी प्रॉपर्टी थी। बाप दादाओं ने इनकी इतनी ज़मीन छोड़ी थी, इतनी प्रॉपर्टी वो लोग बना के गए थे कि सरकारी नौकरी तो महज एक टाइम पास का बहाना था। बाकी कहते हैं कि 45 करोड़ की तो सिर्फ इनकी ज़मीन थी, अलग अलग जगहों पे प्लांट्स थे, अलग अलग जगहों पे इन्होंने कुछ बिल्डिंग्स बनवा रखी थी कि जब वक्त गुजरेगा रिटायरमेंट हो जाएगी तो इन बिल्डिंग्स पे जो फ्लैट्स हैं उनको किराए पे दूंगा, उनसे ठीक ठाक पैसे कमाऊंगा।
इनकी एक बीवी थी जिनका नाम था उर्मिला। <clears throat> दो छोटे छोटे बच्चे थे, इकतालीस बयालीस साल इनकी उम्र थी और पूरे इलाके में, पूरे उस जगह पे कोयला नगर में इनका जो नाम था राजेश गौतम, उसकी तूती बोलती थी, क्योंकि शायद इनकी गिनती पूरे उस कोयला नगर के सबसे अमीर शख्स के रूप में होती थी। व्यवहार के भी बड़े अच्छे थे, जिससे भी मिलते थे बड़े हंसमुख स्वभाव से मिलते थे, सबसे अच्छे से बात करते थे। पूरे मोहल्ले के लोग, पूरे आसपास के इलाके के लोग इनके परिवार को बेहद पसंद करते थे। अच्छा, ये हेल्थ को लेके भी बड़े कॉन्शियस थे। सुबह होती तो ये टहलने निकल जाते, बिना टहल लिए, बिना वार्म अप कर लिए, बिना मॉर्निंग वॉक किए। ये मुंह में एक दाना तक नहीं डालते थे। बयालीस साल की उम्र में भी लोग इनकी फिटनेस की एक तरह से मुरीद बांधते थे। सारी चीज़ें बिल्कुल ठीक चलती रही, वक्त गुजरता रहा और ऐसे ही चार नवंबर की बात है, जो राजेश गौतम है वो मॉर्निंग वॉक पे निकलते हैं। इनका डेली का रूटीन था कि ये साढ़े पाँच बजे सुबह सो के उठ जाते थे और उठने के बाद मॉर्निंग वॉक पे जाते थे। साढ़े पाँच बजे चार नवंबर को रोज़ की तरह ये मॉर्निंग वॉक पे जाते हैं। इनके साथ और जो लोग थे वो भी आते हैं। अब सारे लोग सड़क पे घूम रहे हैं, अपने हिसाब से बातचीत कर रहे हैं। इसी बीच एक बेहद तेज रफ्तार कार, लगभग उसकी स्पीड की बात करें तो सत्तर से अस्सी की स्पीड में पीछे से आती है और आने के बाद ये सड़क पे घूम रहे थे, इनको ठोंक देती है। गाड़ी की स्पीड इतनी ज़्यादा थी कि इनसे टकराने के बाद गाड़ी भी डिसबैलेंस होती है और वहीं पे एक पोल लगा था, उस पोल से जाके टकरा जाती है। अब साढ़े पाँच बजे नवंबर का महीना, सुबह सुबह, हल्की हल्की ठंड, इनका एक्सीडेंट हो जाता है। सारे लोग जो आसपास थे वो देखते हैं, देखने के बाद इनकी तरफ भागते हैं। इधर जो गाड़ी जिसकी थी, जब वो देखता है कि उसके हाथों से एक एक्सीडेंट हो गया, स्पीड ज़्यादा थी तो पता नहीं वो बचा या नहीं बचा, तो वो लोग भी गाड़ी छोड़ के वहाँ से नौ दो ग्यारह हो गए। अब इधर आसपास के लोग राजेश गौतम के पास इकट्ठा होते हैं। इकट्ठा होने के बाद उनको हिलाते हैं, डुलाते हैं, होश में लाने की कोशिश करते हैं। फ़ौरन लाद के आनन फानन में हॉस्पिटल लेके जाते हैं। लेकिन जब हॉस्पिटल में जाते हैं तब तक शायद काफ़ी देर हो चुकी थी और गाड़ी की रफ्तार इतनी ज़्यादा थी कि उसकी टक्कर की वजह से राजेश गौतम की मौत हो चुकी थी। अब हॉस्पिटल ये मा-, मामला गया, उधर पुलिस को किसी ने इत्तला कर दिया कि एक्सीडेंटल डेथ का केस आया है। पुलिस वाले भी आते हैं, आने के बाद मामले की जानकारी लेते हैं। मामला एक करोड़पति का था, उसके बावजूद भी अब उसमें तो कुछ था नहीं, एक्सीडेंट ही हुआ था। तो उस घटना स्थल पे आते हैं, आने के बाद गाड़ी का जो नंबर था वो तमाम चीज़ रजिस्ट्रेशन चेक करते हैं, उसके बाद रजिस्टर कर लेते हैं। पुलिस वाले कहते हैं कि एक काम करो, बॉडी का पोस्टमार्टम कर लो। डॉक्टर्स बॉडी का पोस्टमार्टम करते हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी कुछ नहीं था, एक्सीडेंट की वजह से डेथ हुई थी। लिहाजा जो पुलिस वाले थे बॉडी को परिवार वालों के हवाले कर देते हैं। परिवार में फिर उनके भाई यानी जिनका नाम था ब्रह्मदत्त, जो बगल में रहते थे, वो आते हैं, बॉडी क्लेम करते हैं। क्लेम करने के बाद अब इधर घर में तो दुखों का माहौल। एक अच्छा खासा शख्स जो करोड़पति इंसान था, ठीक ठाक पूरे इलाके में उसका नाम था, उसके यूँ एक्सीडेंट में मौत हो जाना पूरे इलाके को एक तरह से झकझोर के रख देता है। सारे लोग दुखी थे कि इतने बढ़िया इंसान थे, इनकी मौत हो गई। मामला रफा दफा हो गया, बात आई गई हो गई। सारे रिश्तेदार, घर परिवार के लोग इकट्ठा होते हैं, बॉडी का अंतिम संस्कार हो जाता है। पुलिस वाले भी इस केस को एक्सीडेंट मान के बस क्लोज करने वाले होते हैं। चार तारीख को एक्सीडेंट हुआ, पाँच तारीख को बॉडी का अंतिम संस्कार कर दिया गया। उसके बाद फिर छः तारीख को सारे रिश्तेदार इकट्ठा हो गए। जो भी हिंदू रीति रिवाज के हिसाब से तमाम चीज़ें होती हैं उसकी तैयारी होने लगी, शुद्धिकरण की, तेरहवीं की। परिवार वाले अब जो हुआ था उसे सच मान के बैठ गए। इधर जो बीवी थी जिनका नाम था उर्मिला और पिंकी, जब उन्हें सूचना मिली कि उनके पति का एक्सीडेंट में देहांत हो गया है, तो एक तरह से ये सदमा वो बर्दाश्त नहीं कर पाई और उन्हें भी हॉस्पिटल लेके जाया गया। वो लगातार बेहोश होती रही, बार बार उन्हें चक्कर आने लगा। परिवार वाले ये चीज़ देखते हैं तो वो अलग परेशान कि दो छोटे छोटे बच्चे हैं, इधर पति की मौत हो गई, पत्नी का ऐसा हाल, बच्चों का क्या होगा। बहरहाल परिवार वाले ढांढस बधाते हैं, हिम्मत हौसला देते हैं, वक्त गुजरता है। इसी बीच राजेश गौतम का एक भतीजा है जिसका नाम है पवन और ये नेवी में तैनात है। वहाँ पे जब उसे सूचना मिली कि उसके चाचा का एक्सीडेंट हो गया और एक्सीडेंट में चाचा की मौत हो गई, तो वहाँ से वो छुट्टी लेता है। लेने के बाद कानपुर आता है। आने के बाद अब घर वालों से पूछता है कि क्या हुआ। घर वाले जब सुनते हैं कि पूछ रहा लड़का, तो घर वाले बताते हैं कि बेटा तुम्हारे चाचा सुबह सुबह रोज़ टहलने निकलते थे और आज भी टहलने निकले और उसके बाद उनकी मौत हो गई एक्सीडेंट में। अब ये तमाम चीज़ जब भतीजा सुनता है तो परिवार वालों ने तो इसे एक्सीडेंट मान लिया था, लेकिन जब पवन ने सुना तो उसे कुछ डाउट हुआ, क्योंकि वो नेवी में भी था और ऐसी चीज़ों को वो थोड़ा सा इन्वेस्टिगेशन के तरीके से देखना चाह रहा था। तो उसने फिर परिवार वालों से पूछा कि एक बात बताइए, क्या ऐसा हो सकता है कि सुबह साढ़े पाँच बजे एक सड़क जो हमेशा सुनसान रहती है वहाँ पे चाचा घूमने निकलते हैं, अचानक से एक गाड़ी आती है, आने के बाद गाड़ी ने जो आसपास के लोगों ने बताया कि ब्रेक भी नहीं मारा, उड़ा दिया, और उड़ाने के बाद गाड़ी इतनी तेज़ रफ्तार में थी कि वो खंबे से टकराई। उसके बाद वो लोग भाग गए। लेकिन वो लोग कौन थे, कहाँ से आए थे, उनका इतनी तेज़ गाड़ी चलाने का मकसद क्या था, क्या किसी ने जानने की कोशिश की? अब लगभग 10 से 20 दिन बाद जब ये बात भतीजा बोलता है तो सारे लोग अब सन कि बात तो ये ठीक कह रहा, लेकिन फिर भी तमाम लोग समझा देते हैं कि बेटा अब ऐसी चीज़ें होती हैं तो दिमाग अलग अलग दिशाओं में जाता है, लेकिन इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
ये चीज़ें यूं ही होती हैं, लोग मानने को तैयार नहीं होते, एक्सीडेंट ही है। लेकिन अब भतीजे के साथ साथ जो राजेश गौतम के भाई थे ब्रह्मदत्त यानी पवन के पापा, वो भी अब कहते हैं कि नहीं, ये एक्सीडेंट नहीं है और हमें इस मामले में एक बार जांच करवानी चाहिए। <clears throat> अब घर में दो मेन आदमी वो इस बात को कहने लगे, तो औरतें क्या बोले, उन्होंने कहा ठीक है। इसके बाद ये लोग पुलिस के पास जाते हैं और कहते हैं कि सर एक बात बताइए, क्या आपने अभी तक जांच पड़ताल थोड़ी बहुत की या एक्सीडेंट मान के बैठ गए हैं? पुलिस वालों ने कहा कि भैया इसमें जांच पड़ताल का कोई एंगल बन ही नहीं रहा, तमाम चश्मदीद थे, तमाम वहाँ पे लोग थे, सबने देखा कि गाड़ी आई, गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया, सामने ये पड़ गए, उसके बाद गाड़ी खंभे से टकरा गई, उसके बाद ये तमाम चीज़ें हैं, तो इसमें जांच क्या करना। इसके बाद जो पवन है, अब चूंकि वो नेवी में था तो पुलिस वाले भी उसका सम्मान कर रहे थे। पवन ने कहा कि सर कुछ नहीं तो कम से कम एक चीज़ तो हम लोग कर ही सकते हैं, जहाँ एक्सीडेंट हुआ था वहाँ पे कुछ कैमरे लगे होंगे, तो अगर हम कैमरे ही खंगाल लें क्या पता कुछ मिल जाए, कहीं से कुछ डाउट हो जाए। अब ये चीज़ जब पुलिस वालों से पवन ने बोली तो पुलिस वालों को भी लगा कि चलो ठीक है, करोड़पति इंसान का मामला है, चेक कर ले, नहीं तो क्या पता ये लोग ऊपर पहुंच जाएं, शिकायत करने लगे। तो फिर जब पुलिस को ये बातें लगी तो पुलिस ने कहा चलो चेक करते हैं। पुलिस वाले जाते हैं, कैमरे को चेक करते हैं और जैसे ही कैमरे को चेक करते हैं, लगभग 20 दिनों बाद पुलिस वालों का माथा ठनक जाता है, क्योंकि कैमरे में कुछ ऐसी चीज़ ही कैद हुई थी। दरअसल कैमरे में पूरा एक्सीडेंट जो हुआ था वो कैद हो गया था। कैसे राजेश गौतम सड़क पे टहल रहे थे, कैसे 180 की रफ्तार में इको कार आती है, आने के बाद राजेश गौतम को ठोकती है, ठोकने के बाद गाड़ी एक खंभे से लड़ जाती है, लेकिन इसी के बाद वहाँ एक वैगनार आती है और आने के बाद जो लोग इस गाड़ी में बैठे थे फ़ौरन वो लोग कूद के, यानी गाड़ी तो इनकी लड़ गई थी, चलने की हालत में थी नहीं, तो पीछे जो वैगनार कार आ रही थी उस गाड़ी में जाके ये लोग बैठते हैं और वैगनार कार इन लोगों को लेके तेज़ी से रवाना हो जाती है। और इत्तेफाक देखिए कि सब लोग इतने मशगूल हो गए थे राजेश गौतम को उठाने में, उनको हॉस्पिटल ले जाने में, कि किसी ने इस बात को नोटिस ही नहीं किया कि जो लोग भाग रहे हैं वो गए किससे। अब ये चीज़ जब पुलिस वाले देखते हैं तो फ़ौरन जो राजेश था, राजेश का भतीजा पवन, वो कहता है कि सर ऐसा कैसे है कि एक कार एक्सीडेंट करती है तो बगल वाली कार उसे लेके भाग जाती है, यहाँ तो मामला सस्पिशियस है। पुलिस वालों ने भी देखा तो उन्हें भी लगा कि हाँ ज़रूर दाल में कुछ काला है, लेकिन क्या और कैसे। बस इसी सवाल के पीछे अब पुलिस वाले परेशान होते हैं। परेशान होने के बाद अब जांच पड़ताल शुरू करते हैं और जांच पड़ताल के लिए अलग अलग लोगों से पूछताछ, कभी परिवार वालों से पूछताछ, कभी बीवी से पूछताछ, कभी घर के अन्य सदस्यों से पूछताछ।
अब इधर अलग अलग लोगों से पूछताछ कर रहे हैं, साथ ही अब मामला कत्ल का हो चुका था। तो सबसे पहले जो गाड़ी थी उनका रजिस्ट्रेशन नंबर चेक करते हैं कि क्या पता यहाँ से कुछ मिल जाए, गाड़ी के मालिक की डिटेल तो गाड़ी के नंबर से ही मिलेगी। लेकिन हैरान करने वाली बात तो तब हुई जब गाड़ी के नंबर फेंक निकले, यानी वैगनार का भी और इको का भी। अब ये सबूत काफ़ी था कि ये कोई नॉर्मल एक्सीडेंट नहीं है, ये सीधा सीधा कत्ल का मामला है। पुलिस वाले अब अपने तरीके से सारे घोड़े खोल देते हैं, जांच पड़ताल तबीयत से करने लगते हैं, कभी गाड़ी के बारे में पता करते हैं, कभी कैमरों को खंगालते हैं और साथ ही इस परिवार का बैकग्राउंड भी खंगालते हैं, आसपास के लोगों से, पड़ोसियों से, कि क्या आपको किसी पे डाउट है, आपके पड़ोस में रहने वाले राजेश गौतम का एक्सीडेंट हुआ तो क्या कोई ऐसा है जो ऐसा करा सकता है? चूँकि करोड़पति आदमी थे तो दुश्मन तो कई थे, क्या कोई ऐसा है जो घर का भी शामिल हो? अब ये तमाम चीज़ें जब पड़ोसियों से कुरेदा जाने लगा तो पड़ोसी तो हर घर की खबर रखते हैं। तो ऐसे ही एक पड़ोसी ने कहा कि साहब, वैसे तो राजेश भैया बड़े अच्छे स्वभाव के आदमी थे, लेकिन इस बीच उनकी और उनकी बीवी के बीच कुछ अनबन चल रही थी। कई बार हमने बहस होते देखी। चूँकि बीवी जो थी वो किसी के साथ अफेयर चला बैठी थी और अफेयर की वजह से राजेश भैया काफ़ी नाराज़ रहते थे। अब पुलिस वालों ने जैसी ये बात सुनी तो पुलिस वालों का माथा ठनक गया और उन्हें लग गया कि आजकल जिस हिसाब से चीज़ें हो रही तो कहीं ऐसा तो नहीं कि बीबी ही शामिल हो। पुलिस वालों ने सोचा कि चलो बीबी के मन को टटोल के देखते हैं, सबूत सुराग तो कोई था नहीं। पुलिस वाले जाते हैं और बीबी से पूछताछ करते हैं कि आपके पति का एक्सीडेंट करवाया गया है, <clears throat> यानी ये नॉर्मल एक्सीडेंट नहीं है, आपके पति का किसी ने कत्ल किया है, तो क्या आपको किसी पे डाउट है? अब ये सवाल जैसे ही बीवी से पुलिस वालों ने पूछा, यानी उर्मिला और पिंकी से, पिंकी उर्फ उर्मिला जो थी उसने अचानक से कहा कि साहब मुझे किसी और पे नहीं, अपने भतीजे पवन पे ही डाउट है, क्योंकि पवन मेरे ऊपर लाइन मारता है, मेरे ऊपर डोरे डालता है और ये चाहता था कि मेरे जो पति हैं वो ना रहें ताकि मैं अपनी चाची से अफेयर चला सकूं और इनकी जो प्रॉपर्टी है वो अपने कब्ज़े में कर सकूं। अब ये चीज़ पुलिस वालों ने तो एक दाना फेंका था, मछली ने जो बयान दिया पुलिस वालों को डाउट हो गया। क्योंकि पुलिस वालों को अगर पवन ऐसा कुछ कराता तो क्यों कहता कि मामले की जांच पड़ताल हो, क्योंकि पूरा मामला तो रफा दफा। और जिस हिसाब से फ़ौरन लांछन लगाया गया तो जाहिर सी बात है बीबी ही कुछ जानती है। लिहाजा लगभग 25 दिन बाद पुलिस वालों ने बीबी को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार करके थाने लाते हैं और कहते हैं कि मैम आपका भांडा फूट चुका है, इंसानियत इसी में है कि आप कायदे से बता दें, वरना आप बड़े बड़े घर की हैं, शायद हमारा तरीका आप बर्दाश्त नहीं कर पाएंगे।
इतना सुनने के बाद वो महिला डरती है और डरने के बाद एक ऐसी कहानी सुनाती है जिसे सुनने के बाद पुलिस वाले भी सन्न रह जाते हैं। <clears throat> और यहीं से पूरी कहानी लगभग दो साल पहले यानी साल 2021 में पहुंच जाती है। दरअसल साल 2021 में जो राजेश गौतम है उन्होंने अलग अलग प्रॉपर्टीज़ खरीदी थी, अलग अलग ज़मीन खरीदी थी। उनका प्लान था कि अब तिरालीस साल उम्र हो गई है और कुछ ही दस पंद्रह सालों में रिटायरमेंट हो जाएगी, दो छोटे छोटे बच्चे हैं, तो उनके भविष्य को सुरक्षित करने के लिए कुछ काम करना चाहिए। लिहाजा राजेश गौतम ने सोचा कि अगर दो हॉस्टल बनवा दें तो इन हॉस्टल में हम किराए पे कमरे उठा सकते हैं। उस वजह से जब तक मैं ज़िंदा रहूँगा या फिर नहीं भी रहूँगा, जब तक वो हॉस्टल रहेगा तो सौ दो सौ साल तक तो पैसे वो देता रहेगा। अब हॉस्टल बनाने के लिए उन्हें मिस्त्री की ज़रूरत थी। इसके लिए फिर उन्होंने अलग अलग लोगों से कांटेक्ट करना शुरू किया। ऐसे ही कांटेक्ट के दौरान राजेश गौतम की मुलाकात शैलेंद्र नाम के शख्स से होती है। शैलेंद्र अपने इलाके का एक माना जाना मिस्त्री था। अब शैलेंद्र से बातचीत होती है, प्लॉट दिखाया जाता है, ये हुआ कि यहाँ बनाना है। उसके बाद फिर शैलेंद्र अपना पूरा बजट बताता है कि मुझे इतने पैसे चाहिए, ये चाहिए, इतने मजदूर लगेंगे, इतना वक्त लगेगा। उसके बाद फिर शैलेंद्र काम को हाथ में ले लेता है। उसके बाद शैलेंद्र राजेश के घर पे अक्सर आता जाता। आने के दौरान कई बार ऐसा हुआ कि दस बजे राजेश स्कूल के लिए अपने चले जाते, घर पे सिर्फ उनकी बीबी रहती। तो शैलेंद्र कई बार आता और आने के बाद जब राजेश को नहीं पाता तो उसकी जो बीबी होती उसे बैठाती, चाय पानी देती, नाश्ता वगैरह कराती। उसके बाद ये दोनों बैठ के वहाँ पे बातचीत करते। कभी कभार राजेश के आने का इंतज़ार भी होता, तो घंटों तक दोनों बैठे रहते। दोनों के बीच घंटों बातचीत होती रही। बातचीत आगे बढ़ी, देखते ही देखते दोनों अच्छे दोस्त बन गए। अब कई बार ऐसा होने लगा कि शैलेंद्र उसकी बीवी राजेश की यानी पिंकी से मिलने भी आने लगा। आने के दौरान अब नज़दीकियाँ और बढ़ी। घर में कोई रोक टोक करने वाला था नहीं, बच्चे स्कूल चले जाते थे, तो न कोई देखने वाला, न कोई रोकने वाला, न कोई टोकने वाला। दोनों एक दूसरे के करीब हो गए। आलम यह हुआ कि दोनों के बीच बहुत ज़्यादा ही प्यार हो गया। अब प्यार हुआ, लगातार ही आने लगा। तो करोड़पति शख्स का मामला, आसपास के सारे लोग नज़र रख रहे हैं कि कौन आ रहा कौन जा रहा। तो किसी ने राजेश के कानों में इस बात की जानकारी दे दी और कहा कि आपकी बीबी के घर लगातार ये मजदूर क्यों आता है। राजेश भी बढ़िया समझदार आदमी, वो फौरन भाप जाता है मामला। उसके बाद शैलेंद्र को भगा देता है, बीवी को भी डांटा फटकारता है। लेकिन तब तक ये सब होने में इतना लेट हो चुका था कि दोनों एक दूसरे के प्यार में पागल थे। बीबी नाराज शैलेंद्र के बिना रहने को तैयार, ना शैलेंद्र बीवी के बिना रहने को तैयार। आलम यह हुआ कि दोनों ने फैसला किया कि राजेश के नाम वैसे भी कई बीमा है, तो राजेश को अगर मार दें तो एक तो पैसे मिल जाएंगे और उसके बाद हम दोनों एक दूसरे के साथ रहेंगे। तो सबसे पहले प्लान बना जहर देने का, और प्लान के तहत साल 2022 में राजेश को उसकी बीवी ने जहर दे दिया।
जहर ने अपना काम शुरू किया, राजेश की तबीयत खराब हुई, फ़ौरन हॉस्पिटल जाया गया, लेकिन पैसा था, बढ़िया से बढ़िया हॉस्पिटल लेके गए और हॉस्पिटल में जाने की वजह से शायद जहर ने उतना काम किया नहीं था। उससे पहले ही डॉक्टरों ने जहर पे कंट्रोल किया। महीनों तक एडमिट रहने के बाद जहर का असर ख़त्म हुआ और राजेश की जान बच गई। अब पहला बार जब खाली हुआ तो इन दोनों ने फिर प्लान बनाया कि कुछ ऐसा करें जिससे काम भी हो जाए, और चूँकि पहले जहर वाले मामले में थोड़ा सा राजेश अब चौकन्ना भी हो गया तो सबको लगने लगा कि अगर कुछ दोबारा ये करेंगे तो फंस जाएंगे, इसलिए अब इस बार इनको ऐसा कत्ल करना था जिससे कत्ल लगे ही ना। तो इसके लिए प्लान बना। प्लान में सबसे पहले शैलेंद्र शामिल हुआ, उसके बाद उसका एक भाई चचेरा वो शामिल हुआ। उसके बाद साढ़े चार लाख रुपए में सुपारी दी गई, कार की व्यवस्था की गई और प्लान बना कि सुबह जब वो टहलने निकलेंगे तो मैं आपको फ़ोन कर दूंगी, यानी बीबी कहती है, और तुम आके कार से उड़ा देना और उड़ाने के बाद वहाँ से गायब हो जाना। सारा प्लान बन गया। चार तारीख की सुबह पिंकी फ़ोन करती है, फ़ोन शैलेंद्र उठाता है, बताती है कि शिकार निकल गया। उसके बाद शैलेंद्र कार लेके बहुत तेज़ रफ्तार से आता है, उड़ाता है, लेकिन आज तक शायद उस टक्कर को संभालने की क्षमता उसके अंदर नहीं थी। गाड़ी डिसबैलेंस होती है, डिसबैलेंस होने की वजह से खंभे से टकरा जाती है। उसके बाद उसने जो बैकअप प्लान रखा था वैगनार, उसी कार में बैठ के वहाँ से भाग जाता है और यहीं से जो कि दो कारों का इस्तेमाल हुआ पुलिस को और उसके भतीजे पवन को डाउट हो जाता है और यहीं से पूरी कहानी निकल के सामने आती है। तो अपने आप में कितनी अजीब कहानी है कि एक करोड़पति महिला एक मिस्त्री के प्यार में इस कदर पागल होती है कि अपने ही सुहाग को उजाड़ देती है और अब सुहाग उजाड़ने के बाद खुद भी जेल जाएंगी और मिस्त्री साहब भी जेल ही जाएंगे और भविष्य खराब हुआ तो उन दोनों बच्चों का। पिता का साया माँ ने छीन लिया और माँ पुलिस के साथ अब जेल रहेगी, तो फिर बचा क्या। तो बड़ी अफसोसनाक थी ये कहानी और इसी के साथ कहानी ख़त्म होती है। तो आपसे कल फिर मुलाकात हुई किसी दूसरी कहानी के साथ। तब तक अच्छे रहिएगा, खुश रहिएगा, अपना ख्याल रखिएगा, अपने देश का ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे।